यह दश्यावतार मंदिर है काफी जरजर स्थिती में है और यहाँ पर आने के लिए कोई भी साधन उपलब्द नहीं है किवल बाइक वगेरा ही यहाँ तक पहुँच सकती है यह बहुत प्रतिहार बंस प्राचीन मंदिर है पंतु इसकी कोई भी रख रखाब ना होने के कारण यह और जरजर होता जा रहा है प्रातत विवाक से निवेदन है कि वे इस और ध्यान दे और इनका पनरजीर नोदार करवाए ताकि इन दरोहर को बचाया जा सके यह बारा अखवान की मूर्ति है जो की बाहार रखी हुई है ऐसे ही चोटे चोटे और मंदिर थे यह कावी जरजर स्थिती में पहुच चुके हैं और कई नश्ट हो रहे हैं लोग यहां की मूर्तियों को चुरा कर लेके जा रहे हैं इस वर पठारी कि ना तो बिदायक ना सरपंच कोई ध्यान दे रहे हैं ऐसा लगता है कि जैसे उन्होंने इनकी हालत पर ही इनको छोड़ दिया है सभी से निवेदन है कि इसका पुना जीन अधार कराएं यह काफी गिरती हुई स्थिती में है यह देखिए यह गिरने की स्थिती में है कोई भी रख रखाव में होने के कारण यह अत्यंत जरजर इस्थिती में पहुंसती जा रही है दरोहर काफी देनी स्थिती है इसको परियाटक स्थल के रूप में ऐसा नहीं लगता है कि काम किया जा रहा है कर दो दो कि अधिती है यह जा रहा है